जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां चंद्रबदनी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल में आप सभी का पुनः स्वागत है और मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आपके अपने चैनल में स्वागत करता हूं। और chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आपको जो है साप्ताहिक, मासिक और वार्षिक राशिफल की जानकारियां समय समय अनुसार अवगत कराई जाती हैं। तो इसी कड़ी में आजकल हम बात कर रहे हैं साप्ताहिक राशिफल आने वाला जो 6 मार्च से लेकर 12 मार्च 2023 का समय है, यह कैसा रहेगा सभी मेष राशि से लेकर मीन राशि के जातकों के लिए हमने प्रत्येक अलग अलग वीडियो बनाए हैं। तो आज का वीडियो जो है वह होगा kumbh rashi के जातकों के लिए। जो अन्य राशि वाले हैं वह भी हमारे चैनल में जाकर के अपने अपने राशि अनुसार वीडियो देख सकते हैं। तो आज का वीडियो kumbh rashi के जातकों के लिए होगा। तो kumbh rashi के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह, इस पे हम चर्चा करेंगे और वीडियो के अंतिम में एक सुंदर सा उपाय भी आपको बताएंगे जिससे आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती हैं। तो आप वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें और वीडियो अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आप तक पहुंचती रहे। तो बात करते हैं kumbh rashi के जातकों की। तो kumbh rashi के जातकों के लिए यह सप्ताह जो है कभी घी घना हुआ तो कभी सूखा चना जैसी स्थिति आपके लिए रहने वाली है। कभी जो है अच्छा बहुत सुंदर रहने वाला है और कभी एकदम से आप नीचे आ जाएंगे। तो सप्ताह की शुरुआत जो है वह काफी भाग दौड़ भरी रहने वाली है। सप्ताह की जो शुरुआत है वह बहुत भाग दौड़ भरी हुई रह सकती है और इस दौरान नौकरी पेशा करने वाले जो लोग हैं, नौकरी करने वाले जो जातक हैं kumbh rashi के, तो ऐसे लोगों के सिर पर कामकाज का बहुत अधिक बोझ होने वाला है। अतिरिक्त बोझ इस समय आपके ऊपर आ सकता है। जिस बोझ को निपटाने के लिए, जिस कार्य को पूरा करने के लिए आपको जो है अतिरिक्त समय भी देना पड़ेगा और अतिरिक्त परिश्रम की आवश्यकता भी आपके लिए रहेगी। घर के किसी बुजुर्ग सदस्य की सेहत भी इस दौरान जो है आपकी चिंता का बड़ा कारण बनते हुए दिख रही है। कोई आपके घर के कोई बड़े बुजुर्ग हैं, उनकी कुछ स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं जो है आपकी चिंता का कारण बन सकती हैं। और हालांकि इस तमाम परेशानियों के बीच आपको अपनी सेहत और संबंध का भी विशेष ख्याल रखना होगा। जितनी ये परेशानियां चल रही हैं इसके बीच में आपको जो है अपनी सेहत का और अपने संबंधों का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, उसका ध्यान आपको रखना है। इसलिए क्या करें, दिनचर्या में आपको बदलाव लाना है, योगाभ्यास इत्यादि करना है, व्यायाम इत्यादि आपको करना है और दिनचर्या में बदलाव या फिर मौसमी बीमारी के चलते आपको शारीरिक पीड़ा भी हो सकती है। मौसम संबंधित कोई बीमारियां जिससे आपको शारीरिक पीड़ा हो जाएगी, इसलिए आपको दिनचर्या को बदलना होगा। किसी पुरानी बीमारी के दोबारा उभरने पर कोई पुरानी बीमारी आपकी दोबारा से उभर के आ सकती है, जिससे आपको अस्पताल के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं। हालांकि यह जो सारी विघ्न बाधाएं हैं, इन विघ्न बाधाओं के बावजूद धन जो है सप्ताह के उत्तरार्ध में धन प्राप्ति के साधनों में आपके बढ़ोतरी होते हुए दिख रही है। धन के प्राप्ति के योग जो हैं वह आपके दिख रहे हैं। हालांकि उसके मुकाबले खर्च भी आपके अधिक दिख रहे हैं, खर्च भी आपके अधिक होंगे। इस दौरान परिवार व मित्रों का सहयोग भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। आपके परिवारजन या आपके जो मित्र हैं वह जरूर आपका सहयोग इस समय करेंगे। परीक्षा प्रतियोगिता की जो तैयारी में जुटे हुए कुंभ राशि के छात्र हैं, तो ऐसे जो छात्र हैं उन छात्रों को मनचाही सफलता पाने के लिए जो है उन्हें भी अधिक प्रयास करना पड़ेगा, तब जाकर के मनचाहे फल की प्राप्ति होगी। अगर कोई परीक्षाओं की तैयारी कर रहा है कुंभ राशि का जातक, तो उसे मनचाहे फल पाने के लिए जो है अतिरिक्त और अत्यधिक मेहनत करने की आपको जरूरत होगी, अत्यधिक परिश्रम करने की आवश्यकता होगी, तब जाके आपको मनचाहा फल की प्राप्ति हो सकती है। दाम्पत्य जीवन में किसी बात को लेकर जीवन साथी के साथ मतभेद आपका हो सकता है, इसका आपको ध्यान रखना है। या तो हमने kumbh rashi ke jatakon का राशिफल बताया, अब हम बात करेंगे उपाय की। तो उपाय आपको क्या करना है, आपको जो है हनुमान चालीसा का पाठ करना है और हनुमान जी की उपासना करनी है। हो सके तो सुंदरकांड का आप पाठ करें, तो हनुमान जी का पूजन आप नित्य प्रतिदिन अवश्य करें, और अगर हो सकता है तो नित्य प्रतिदिन जो है सुंदरकांड का पाठ करें, नहीं तो हनुमान चालीसा का आपको पाठ करना है, जिससे भगवान हनुमान जी महाराज आपके समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे और आपके समस्त विघ्न बाधाओं का हरण करेंगे। तो यह उपाय आप जरूर करें, हनुमान जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। पुनः दूसरे वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए जय श्री राधे, हर हर महादेव शंभो।